जय श्री राम। और आज हमारे पास है सैमसंग का S twenty one F E जो कि एक फाइव जी फ़ोन है और ये अपने अलग अलग वेरिएंट्स में आता है। हमारे पास जो है वो लेवेंडर कलर है और इसका eight one twenty eight G B का वेरिएंट है। और देखेंगे कि क्या ये इस समय लेना वर्थ रहेगा, क्योंकि नियर अबाउट इसको वन ईयर के आसपास कंप्लीट हो रहा है लॉन्च हुए। जब ये फ़ोन आया था, लॉन्च हुआ था, तब इसकी प्राइसिंग नियर अबाउट फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड थी और इसका जो two fifty six G B variant था वो फिफ्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड अवेलेबल था। तो लेकिन अब आफ्टर वन ईयर इसकी जो मार्केट है और कॉस्ट कटिंग की गई है, अब ये फ्लिपकार्ट की सेल में नियर अबाउट थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास ये आपको अवेलेबल हो रहा है कार्ड डिस्काउंट के साथ में। तो आज हम जानेंगे कि ये फ़ोन थर्टी फोर थाउजेंड में वर्थ इट है या नहीं। तो इसके फीचर तो आपने यूट्यूब पे ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस देख रखे होंगे, तो हम बात करेंगे सिर्फ इतना कि ये वर्थ इट है या नहीं, आपको किसी नए सैमसंग के लॉन्च का या फिर किसी नए फ़ोन का वेट करना चाहिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करेंगे इसके कैमरा सेटअप की। तो ये एक आप कह सकते हैं कि डेडिकेटेड कैमरा फ़ोन कहलाएगा, क्योंकि इसमें जो सैमसंग के प्रो ग्रेड के कैमरा सेटिंग्स आती है ट्वेल्व ट्वेल्व मेगापिक्सल के इसमें कैमरास दिए हुए हैं जो कि सैमसंग अपने प्रीमियम सीरीज़ में यूज़ करता था और जिनकी कैमरा क्वालिटी और इमेज कैप्चर क्वालिटी बहुत अच्छी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम मेन लेंस से इसकी एक फ़ोटो क्लिक करते हैं और चेक करते हैं कि क्वालिटी कैसी है उसमें। तो ये हमने कैप्चर किया है शॉट और देखते हैं कि डिटेल्स जो हैं वो बहुत ही अच्छी हैं और अगर आप नेचुरल से देखेंगे तो कहीं भी आपको कलर शिफ्टिंग नहीं नज़र आएगी। तो मेन लेंस में कैमरा जो डिटेल्स हैं, पिक्चर की डिटेल्स हैं, वो इनफ हैं। अब हम इसका अल्ट्रा वाइड एक बार चेक करते हैं। तो हाँ, अल्ट्रा वाइड में काफ़ी रेंज कवर हो रही है और कलर शिफ्टिंग भी आपको नहीं पता लगती है। ये सैमसंग की खासियत है, आप इसको क्वालिटी बोलेंगे। और अब हम इसका जो है वो टू एक्स लेंस चेक करते हैं। तो हाँ, सैमसंग में सबसे मेन क्वालिटी है कि कहीं भी आप भी किसी भी लेंस में कैमरा स्विचिंग करें, आपको कलर शिफ्टिंग नहीं अवेलेबल होगी। अब हम इसकी वीडियो क्वालिटी चेक करते हैं। तो ये हमने वीडियो रिकॉर्ड किया है और हम इसको अच्छे से चेक करते हैं, देखते हैं कि वीडियो कैसा रिकॉर्ड हो रहा है। और जस्ट अ सेकेंड। तो ये कैमरा जो है वो ओ I S के साथ में आता है और जब हमने इसको देखा, चेक किया, तो अब इसमें हम कुछ ही नहीं कहेंगे, आपके सामने है रिजल्ट्स। तो वीडियो क्वालिटी इसकी ठीक है, बट आप स्टेबलाइजेशन की बात करेंगे तो हाँ, ओके ओके स्टेबलाइजेशन है। और नेक्स्ट आते हैं हम इसके पोर्ट्रेट शॉट पे। तो पोर्ट्रेट शॉट के लिए हमको किसी को चाहिए होगा, तो हम चेक करते हैं इसका पोर्ट्रेट शॉट। तो ये ओरिजिनल में है और ये देखिए, तो इसको जो है जूम फिट करते हैं और चेक करते हैं कि इसमें, तो हाँ, पोर्ट्रेट शॉट इसका वाकई में बहुत सुंदर आया है और रियल से आप कंपेयर कर सकते हैं, एज इट इज़ फोटो आई है, तो ठीक है, ओके कह सकते हैं। तो अगर आप तो अगर आप इसको सिर्फ कैमरा के लिए परचेस करना चाहते हैं तो हाँ ठीक है, आप इसको थर्टी फाइव थाउजेंड आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं।
सुपर फास्ट चार्जिंग के साथ आता है।
नेक्स्ट है इसका सेल्फी कैमरा। तो सेल्फी कैमरा इसका चेक कर लेते हैं। तो ये मैं इसकी सेल्फी क्लिक कर रहा हूँ और देखते हैं कि क्या ही इसने रिजल्ट्स दिए हैं।
तो ये मैंने सेल्फी क्लिक करी है और डिटेल्स ओके ओके हैं, बहुत ज़्यादा शार्प पिक्चर इसने क्लिक नहीं की है, बट हाँ ठीक है, ओके डिटेल है। और जैसा थर्टी टू सैमसंग का जैसा कि सैमसंग का 32 मेगापिक्सल का बाकी फ़ोन्स में कैमरा आता है, सेम वही इसमें यूज़ हुआ है। तो आप सेल्फी के बारे में सेम वो चीज़ नहीं बोल सकते जो कि आप इसके बैक कैमरा के बारे में कहते हैं। नेक्स्ट इसकी हाईलाइट आती है इसकी display. तो ये सैमसंग की super AMOLED two X display है जो कि एल टी पी ओ है और ये रिफ्रेश रेट जो है इसका वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के आसपास आता है, तो आपको स्पीड की कमी आपको महसूस नहीं होगी। एक्सिनोस प्रोसेसर के साथ ये फ़ोन आता है, बट अगर आप गेमिंग के लिए आप इसको सोच रहे हैं तो आप, मैं इसको रिकमेंड नहीं करूँगा। ये फ़ोन गेमिंग के लिए नहीं बना है, बट कैमरा और display के लिए अगर आप यूज़ करते हैं तो ये फ़ोन आपके लिए बेस्ट कहलाएगा इस प्राइस सेगमेंट में। सैमसंग के फ़ोन के साथ एक ड्रॉबैक ये कि अभी भी ये प्लास्टिक बैग के साथ आता है। अगर आप लुक्स देखें तो ओके हैं, बहुत अच्छे हैं, बहुत सुंदर लुक्स हैं, लेकिन जब आप इसका बैग चेक करेंगे तो ये एक प्लास्टिक बैग है जो कि फिफ्टी थाउजेंड के जब लॉन्चिंग हुई थी तो लोगों ने इसको फिफ्टी थाउजेंड में परचेज़ किया है, तो ठीक है, मतलब ट्वेंटी थाउजेंड में भी ग्लास मिल रहा है, तो क्या ही आपको समझ में आएगा प्लास्टिक वाला। तो फिंगरप्रिंट्स वगैरह इस पर आएंगे, ये चीज़ आप थोड़ा सा मेंशन करिएगा। नेक्स्ट है इस फ़ोन में एक्सपेंडेबल स्टोरेज नहीं आता है, तो इनकेस अगर आपको ये फ़ोन यूज़ करना है और आपको स्टोरेज ज़्यादा चाहिए तो आप इसका 256 वेरिएंट ही चूज़ करें। अदरवाइज़ आपको अगर वन ट्वेंटी एट जी बी का वेरिएंट लेते हैं तो आपको एक ओ टी जी आपको साथ में परचेज़ करना चाहिए। और सबसे मेन बात जो है वो सैमसंग अब एस सीरीज़ के फ़ोन्स में चार्जर इसने हटा दिया था, तो थर्टी फोर थाउजेंड में आप फ़ोन ये ले तो रहे हैं ठीक है, बट आपको चार्जर के लिए अलग से आपको कॉस्ट आएगी, तो वो चीज़ आप एक बार ध्यान में रखिएगा। इसका एक कैमरा रिव्यू अलग से डिटेल कैमरा रिव्यू बनाएंगे, तब तक के लिए ये कुछ जानकारियाँ थी। और ये फ़ोन अगर पर्सनली बताएं तो मुझे बहुत ही पसंद आया, क्योंकि इसकी जो display है वो सबसे ज़्यादा इसका अट्रैक्शन पॉइंट है, और इसका जो बैक है ये इस कलर में जो है वो भी ठीक है, अच्छा है, बट आपको यही रिकमेंड करेंगे कि इसको जो है बैक कवर के साथ में यूज़ करें। और बड़ा ही कॉम्पैक्ट और हैंडी फ़ोन है, इसको पकड़ते हैं तो ये, क्योंकि ये 6.4 इंच की display है, 6.7, और ये जो नए साइज़ के display आ रहे हैं जो कि बहुत भारी, और सबसे बड़ी बात है ये लाइट वेट फ़ोन है, आपको हाथ में फील ही नहीं होता कि आपने कुछ ऐसा पकड़ रखा है, ग्रिप भी इसकी अच्छी है। तो ये रहा आज का Samsung S twenty one F E का रिव्यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक जय श्री राम।